दूसरी क्या चीज थी, टॉपिक हमारा था जिम हो गया, दूसरा गया था टॉपिक नशे बाजी, नशे करने, यह न, बाई, नशे कैसे करने है बाई, मैं आपको सिंपल बता रहा हूँ बाई, अगर आपको नशे करने है, नशे करने है, घर पे बैठके, आपको सिर्फ अप हुम इंफ्लूएंसर हूँ बस यह बोल दो भाई पापा अंडर्स्टेंड कर लेंगे भाई तो आपको अगर नशे करने ढंग से तो आपको करना है भाई हमीशे इंशॉर करना है कि आपके पास ना एक ऐसा बैग तो हूँ एक बैग होना चीए भाई जो आपका पुराना स्क मेरे मेरी 25 साल की चाचा की लड़की के साथ इम्मोरल रिलेशन्स है हम हर फैमिली फंक्शन का वीट करते है स्टोरूम यूज करने के लिए परसों उसकी एंगेजमेंट है अब तो और पड़ हो गया सब कुछ लोग ना मतलब भाई क्या बोलू भाई मैं अब यू-दू-ई भाई यू-दू-दू-दयी विदाई के टाइम पर अकेला रो रहा है क्या हो गया चाहरा जात भाई स्टोरूम सुना लगेगा सारे लोग कुछ भोल रहे हैं स्टोरूम सुना लगता है अब भाई तो ना इपी निकाल इस पे, इपी का नाम रखियो, स्टोर रूम, पहले गाना होगा, आर्टे की बोरी के आसपास, वीड कैसे ट्राइ करें, ये सब मैंनी बता सकता भाई, कैसे मतलब, भाई आपका कोई भाई भाई नहीं है, क्या जो कॉलेज में पढ़ता है, जिसकी चार बैके आ मैं बोलतो रहा हूँ, आपका कोई चार साल बड़ा भाई नहीं है, जिसकी दो बैके आई है, कॉलेज में, कोग कितना करें फर्स टाइम, भाई, डिपेंड करता है, कि कितना पियर प्रेशर है, क्योंकि एक बार ये अगर वो कर लेते हैं, लोग, फिर्न तो ऐसा होता अग को क्वेश्चन अच्छा है, पर यार तुम ये भी तो सोचो ना, आपका जो चार साल बड़ा भाई है, जिसकी दो बैके आई है, उसको कितना अकेला फील होता होगा, आप उसको कमपनी भी नहीं दे रहे, और एक तो ना, मैं सहीं बताँ ना, मैंना आप लोगों की नशे क आदा छुटवाओंगा भाई, मैंने को सबसे गटिया लगती है नशे की आदत, सबसे गटिया, और सबसे चूती है तो लगते है, मेरे को भाई ये स्टोनर्स, सबसे आदा चूती है, सबसे आदा ये लोग ना, पाई सहीं मताँ ना, कोई भी बिजनेस की बात चल रही भाई हम लोग ना एक मैं सोच रहा हूं भाई यार भपा हम मैं ना सोच रहा हूं भपा मैं वस एक्जैंपल ले रहा हूं भाई यार भपा मैं सोच रहा हूं ना भाई हम दोनों ना एक कॉमेडी सीरीज बनाते हैं भपा कहता हां भाई बंडू के बनाएंगे भाई यार हार्दिक भाई यार हम सारे ना एक ना वो कर रहे हैं भाई कि मतलब रेंटवेंट करने की सोच रहे हैं भाई तू आएगा करेगा हाँ भाई सीन सौट भाई मैं बॉंग बॉंग लेकर आजाओंगा भाई पैसे जोड़ने है भाई भाई गले दिन में निकलना होगा बाई कसम से भाई और इनसे अगर बोल दो की बाई मतलब मेरकोden बाई ये लोग पता नी क्योंबाई ये लोग ना पूरे टाइम ऐसे रहतें बाई निठल ले पर इनको ये बस बोल दो भाई गांजा खराब है भाई पता नहीं कहां से बाई दैवी शक्ती आ जाती है इनके पास बाई चिलाने लगते हैं तुझे कुछ नहीं पता चार रिसर्च गिनवा देते हैं भाई पूरे दिन इठलों की तरह इधर उधर पड़े रहते हैं बड़ जैसी ये बोल दो कि भाई ये बेकार चीज है भाई एकदम से इनका शुरू हो जाता है भाई अब तु देखेगा भाई अब तू सुन अब तू सुन बहांचो एकदम तुझे कैंसर है कैंसर होने के चांसेज रुखते हैं अच्छा अच्छा पता नी बाई मेरेको तो बहुत बहुत अजीब लगते हैं बाई अजीब और गांजा फुकते हैं और उसके बादना बाई अजीब हरकते स्टार्ट हो जाती हैं बाई अजीब हरकते फिर ये लोग बहेंचो बैठते हैं और फेर बहेंचो अजीब ज्यान चोथे हैं भाई तुझे पता भाई दुनिया का ना बस एक ही सच है और 30 सेकेंड तक चुप भाई बता तो क्या है सच वो कहता तू समझेगा नी भाई ठीक है ठीक है और एक तो यह सारे ना भाई बताओ मेरे को ना ब और वाई मैं बस ऐसी बैठा रहता था कि भी थो खिषो ने एक चोटा फूसर और भाई बता हुआ यह यह फूकते रहते और इनकी ना बस एकी कॉंवरसिशन होती उस फूकाई में कि भाई उस दिन की फुकाई याद है भाई वो क्या माल था भाई ये माल फूक के जो माल कभी पहले फूका था उसके बारे में बात करते हैं नशे में पिछले नशे की बाते हो रही है भाई अपना कि या भाई मतलब नॉस्टेल्जी आवे नॉस्टेल्जिक नशे करते है भाई नशे में आके